Going to do the atherosclerosis, ठीक है। आथीरियोस्क्लेरोसिस जो होता है इसमें हमारे पास क्या होता है, इसमें ब्लड वेसल्स में एरिथ्रोमेटस प्लैक की डिपोजिशन होती है, ठीक है, डिपोजिशन ऑफ एरिथ्रोमेटस प्लैक, ठीक है। अच्छा, अब हमारे पास आ, सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं एरिथ्रोमेटस प्लैक क्या होता है, ठीक है, उसके बाद हम लोग सारा कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। सबसे पहले एरिथ्रोमेटस प्लैक की अगर आप बात करो ना तो इसमें हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, दो कंपोनेंट्स होते हैं। एक हमारे पास होता है फिब्रस कैप और एक होती है लिपिड कोर, ठीक है। मैं आपको बुक से डायग्राम भी दिखा दूंगा और it's gonna be really easy for you guys, ठीक है। लेकिन पहले मैं आपको इस तरह जर्नली बना के दिखा देता हूँ। For example this is the blood vessel, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास प्लैक बन गया, ठीक है, एरिथ्रोमेटस प्लैक, ठीक है। अब ये एरिथ्रोमेटस प्लैक है ना, तो इसमें हमारे पास क्या होता है, मैंने ऑलरेडी बता दी है। एक हमारे पास होती है लिपिड कोर, लिपिड कोर, और एक हमारे पास इसमें होता है फिब्रस कैप, ठीक है। अच्छा, अब जो लिपिड कोर होता है ना, ये बना होता है कोलेस्ट्रॉल से, कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल्स हो गए, इसके अलावा फोम सेल्स होते हैं इसमें, नेक्रोटिक डिब्रिस वगैरह होता है, ठीक है, इस लिपिड कोर में, ठीक है। अब सबसे पहले ये तो हमें पता है कोलेस्ट्रॉल क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल्स क्या होते हैं, नेक्रोटिक डिब्रिस क्या होता है, ये तो हमें पता है, ठीक है। लेकिन फोम सेल्स क्या होते हैं, जब मैक्रोफेजेस लिपिड को इनगल्फ कर लेते हैं, for example this is the macrophage और इसने लिपिड को इनगल्फ किया हुआ है एंड that's the lipid, ठीक है, तो we call that kind of macrophage as a foam cell, ठीक है। तो इसमें हमारे पास लिपिड कोर में फोम सेल्स भी होते हैं, ठीक है। अगर आप फिब्रस कैप की बात करो ना, तो फिब्रस कैप मेनली बना होता है एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में से। एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के कौन से कंपोनेंट्स है, जैसे कि इलास्ट इलास्ट कोलोजन हो गया, इलास्टिन वगैरह हो गया, इसके अलावा प्रोटियोग्लाइकेन हो गया, हाइलुरोनिक एसिड हो गया, फिब्रोनेक्टिन, लेमिनिन वगैरह हो गया, ठीक है। इसके अलावा ये जो फिब्रस कैप होता है इसमें हमारे पास स्मूथ मसल्स भी होते हैं, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे शो भी किया हुआ है, these are the smooth muscles, ये हमें स्क्वायर स्क्वायर जो नज़र आ रहे हैं, ठीक है, मैक्रोफेजेस वगैरह होते हैं इसमें। इसके अलावा न्यूरोवास्कुलराइजेशन वगैरह होती हैं इस फिब्रस कैप में, ठीक है। अब हम आते हैं एरिथ्रोमेटस प्लैक तो हो गया, ठीक है। अब हम लोग करते हैं फेट ऑफ आथीरियोस्क्लेरोसिस, ठीक है। अब इसकी फेट ये होती है कि या तो इसकी ऑब्स्ट्रक्शन, या तो ये ब्लड वेसल की ऑब्स्ट्रक्शन कर देता है, मतलब ब्लड वेसल को बंद कर देता है, या तो ये टूट सकता है और टूट कर इससे छोटे छोटे टुकड़े बन जाएंगे और ये जाएगा पूरी बॉडी में, अल्टीमेटली हमारे पास थ्रोम्बोसिस और ऑक्लूजन कॉज करेगा। तो मैंने बता दिया ऑब्स्ट्रक्शंस कॉज करेगा, रप्चर हो सकता है, थ्रोम्बोसिस और ऑक्लूजन्स वगैरह कॉज कर सकता है, ठीक है। अच्छा, ये भी हो गया। अब हम आते हैं रिस्क फैक्टर्स ऑफ आथीरोस्क्लेरोसिस, ठीक है। अब रिस्क फैक्टर्स ऑफ आथीरोस्क्लेरोसिस जो होते हैं इसमें हमारे पास मेनली तीन रिस्क फैक्टर्स होते हैं। एक हमारे पास होता है Constitutional risk factors, modifiable risk factors and additional risk factors. अब जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्क फैक्टर्स, ये वो रिस्क फैक्टर्स होते हैं जिस जो ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, इसमें आप कोई चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब फॉर एग्जांपल इसकी एग्जांपल्स है एज, मतलब फॉर एग्जांपल एक बंदे की एज 50 है तो आप उस 50 को चेंज तो नहीं कर सकते, वो बंदा 50 का ही रहेगा, ठीक है। मतलब वो फैक्टर्स जो आप चेंज नहीं कर सकते, सही है। इसके अलावा जेनेटिकल फैक्टर्स जो जेनेटिक्स से आते हैं, एक बंदा है उसके बाप को एक मसला है तो उसके बच्चे को भी वही मसला होगा अल्टीमेटली, अगर वो जेनेटिकल डिजीज़ है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास जेंडर आ जाता है, एक बंदा फीमेल है, एक बंदा मेल है, एक बंदा फीमेल है, तो वो उनका अपना स्पेसिफिक जेंडर है, वो चेंज नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्टर्स हो गए, इसको मैं प्रॉपरली एक्सप्लेन भी कर दूंगा, ठीक है। फिर आते हैं मॉडिफाइबल। मॉडिफाइबल में डिफरेंट होते हैं, hypertension, hyperlipidemia, smoking, diabetes mellitus. अब ये वो होते हैं ना जिनको आप चेंज कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है, सही है। अच्छा, फिर आते हैं एडिशनल फैक्टर्स। एडिशनल फैक्टर्स जो होते हैं ना, ये मतलब इनमें वो है लाइक अभी भी कॉन्फ्लिक्ट है कि ये फैक्टर्स कॉज कर सकते हैं, नहीं कर सकते, लेकिन still these factors are involve in this atherosclerosis, ठीक है। अब जो एडिशनल फैक्टर्स होते हैं इसमें क्या आता है, इसको याद करने के लिए मैंने एक निमोनिक बनाया हुआ है, हारिस लिम्प सी सी एस, ठीक है, हारिस लिम्प सी सी एस, ठीक है। तो हारिस का जो एच है ना, इससे आप याद रख लो हाइपर होमोसिस्टीन्यूरिया या सिस्टीनीमी, सिस्टीनीमिया, ठीक है। होमोसिस्टीन का लेवल ज़्यादा हो जाता है हाइपर सिस्टीन्यूरिया में, ठीक है। इसमें एल से हमारे पास आएगा लाइपोप्रोटीन अल्फा, आई से हमारे पास आएगा इन्फ्लेमेशन, एम से आएगा मेटाबॉलिक सिंड्रोम, पी से हमारे पास आएगा प्रोकोगुलेशन या प्रोकोगुलेंट, सी से हमारे पास आएगा सी आर पी लेवल, फिर सी से आएगा क्लोनल हीमोलिसिस, एस से हमारे पास आएगा स्ट्रेस, ठीक है। इन सबको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा इंडिविजुअली, ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्टर्स। कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्टर्स में हमारे पास आ रहा था, अ, सबसे पहले हम लोग करेंगे जेनेटिक, ठीक है, genetical disease. For example genetical disease है हमारे पास फैमिलियल हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया, ठीक है। उसमें क्या होता है फैमिलियल हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया में कि हमारे पास कोलेस्ट्रॉल का लेवल बॉडी में ज़्यादा हो जाता है and that's a genetical transfer disease, ठीक है। फिर एज में जो 40 से 60 साल के बीच के बंदे होते हैं उन या उनसे ज़्यादा, 60 साल से ज़्यादा, उनमें चांसेस ज़्यादा होते हैं कि उनको atherosclerosis हो, ठीक है। फिर जेंडर की बात करते हैं, जेंडर में मेल में कॉमन है, ठीक है, लेकिन अगर आप फीमेल की बात करते हो ना तो फीमेल में प्री मेनोपॉजल फीमेल जो होती है, मतलब मीनोपॉज उसका नहीं हुआ हुआ, तो उसमें जो होता है उसमें ये इतना कॉमन नहीं होता। क्यों नहीं कॉमन होता? Because that female has some kind of hormones like estrogen and progesterone which are going to inhibit those these plaque formations and ultimately उस फीमेल में atherosclerosis के रिस्क कम हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल एक बंदा, बंदी है जिस फीमेल है जिसका मीनोपॉजल स्टेज आ चुका है, साठ साल से ज़्यादा की फ़ीमेल है, तो उसमें क्या होता है कि उसमें उसका एस्ट्रोजन वगैरह का लेवल कम हो जाता है, ठीक है, तो अल्टीमेटली उसमें प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है इस डिजीज़ की, ठीक है। लेकिन अगर आप इस साठ, आप ऐसा सोचोगे कि साठ साल की बंदी है लेकिन इसको अगर हम एस्ट्रोजन दे दें तो फिर इसका ये प्रोबेबिलिटीज़ कम हो जाएंगी, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सिर्फ एस्ट्रोजन नहीं होता है, इसके अलावा डिफरेंट और फैक्टर्स भी होते हैं, लेकिन मेन एस्ट्रोजन होता है। लेकिन अगर आप इसको एस्ट्रोजन थेरेपी दे दो ना तो फ़ायदा नहीं मिलेगा इसको, ठीक है, फीमेल को। अब आते हैं मॉडिफाइबल ना, तो मॉडिफाइबल में हमारे पास हमने कहा सबसे पहले था हाइपरलिपिडीमिया, जिसमें हाइपरलिपिडीमिया क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा हो जाता है, एलडीएल का लेवल ज़्यादा हो जाता है, एचडीएल का लेवल जो है वो कम हो जाता है, ठीक है। अब एलडीएल और कोलेस्ट्रॉल जो है ये बैड कोलेस्ट्रॉल है, एचडीएल जो है गुड कोलेस्ट्रॉल है। अब अगर एचडीएल का लेवल कम हो गया which means it's bad thing, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल जो लोग सैचुरेटेड फैट्स ले रहे होते हैं, जैसे घी हो गया या बटर वगैरह हो गया, तो उनमें हाइपरलिपिडीमिया की कॉजेज़ ज़्यादा होती हैं, मतलब उनमें हो सकता है। लेकिन जो अन पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स ले रहे होते हैं, ठीक है, जैसे ओमेगा थ्री वगैरह हो गया, फ़िश ऑयल वगैरह हो गया, लिवर ऑयल वगैरह हो गया, तो उन लोगों में कम होता है हाइपरलिपिडीमिया, ठीक है। और इसकी ट्रीटमेंट में आप क्या करते हो, हाइपरलिपिडीमिया में आप स्टैटिन्स दे देते हो। अब हाइपरटेंशन जो है वो वो भी हमारे पास ये atherosclerosis का रिस्क ज़्यादा कर देती है। क्यों ज़्यादा कर देती है? Because it because of the pressure, because of the pressure in the blood vessel it leads to injury of the endothelium, ultimately risk increases. फिर आता है सिगरेट स्मोकिंग। स्मोकिंग भी हमारे पास कुछ ऐसे फैक्टर्स रिलीज़ करता है जो ब्लड वेसल को डैमेज कर देता है, अल्टीमेटली रिस्क ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। फिर आते हैं डायबिटीज़। डायबिटीज़ जो है वो भी हमारे पास डैमेज भी कॉज करता है ब्लड वेसल की, लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास फैट्स का लेवल भी इंक्रीज़ कर देता है। Ultimately there is going to be increase risk of disease, ठीक है, atherosclerosis. अच्छा, आते हैं एडिशनल फैक्टर्स पे। एडिशनल फैक्टर्स में हम हमने हम लोगों ने तो डिफरेंट पढ़े थे, कोई सात आठ पढ़े थे, पेपर में आएगा आपने सारे लिखने, लेकिन जिनमें एक्स्ट्रा बातें बताने वाली हैं वो मैं बता देता हूँ। C R P, C reactive protein, ये हमारे पास डिफरेंट इन्फ्लेमेशंस में रिलीज़ होता है। जब इसका लेवल ज़्यादा हो जाता है ये रिस्क इंक्रीज़ कर देता है। फिर आता है होमोसिस्टिन्यूरिया, ठीक है, हाइपर। अब फॉर एग्जांपल हमारे पास बॉडी में vitamin B twelve and folate होता है, जो हमारे पास होमोसिस्टीन का लेवल जो है वो बॉडी में मेंटेन रखता है। लेकिन अगर बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाए या फोलेट की डेफिशिएंसी हो जाए तो ultimately it can lead to It can lead to increase level of the homocysteine, ultimately risk increases, ठीक है। इसके अलावा आता था लाइपोप्रोटीन ए। लाइपोप्रोटीन ए जो है ना ऑब्वियसली लाइपोप्रोटीन है, इसमें एक कंपोनेंट होता है जिसको आप कहते हो एपोलाइपोप्रोटीन ए, ठीक है, which also increases the risk, ठीक है। इसके अलावा एक है हमारे पास क्लोनल हीमेटोपोइसिस। ऑब्वियसली क्लोन्स बन बन रहे हैं बी सेल्स के, टी सेल्स के, इसके अलावा और जो मेगाकारियोसाइट्स थे और ठीक है, मास्ट सेल्स वगैरह थे, सब चीज़ों के क्लोन ज़्यादा एबनॉर्मल जो है वो उनकी ग्रोथ हो रही है, तो अल्टीमेटली उसकी वजह से प्लैक्स बनेंगे एंड अल्टीमेटली रिस्क ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं पैथोजेनेसिस ऑफ दी atherosclerosis, ठीक है। पैथोजेनेसिस ऑफ atherosclerosis की अगर आप बात करो ना तो इसमें हमारे पास क्या होता है, इसमें एक थ्योरी है या हाइपोथेसिस है जिसको आप कहते हो response to injury hypothesis. Response to injury hypothesis का मतलब ये है जब तक आप किसी बंदे को डैमेज ना पहुंचाओ वो आपको उसके रिस्पॉन्स नहीं देगा। फॉर एग्जांपल, अब फॉर एग्जांपल एक बंदा है जिसको मैं मुंह पे मुक्का मारता हूँ तो एड इन अ रिस्पॉन्स मुझे भी मुक्का मारेगा या मुझे भी वो गालियाँ देगा। तो this is the action reaction process, मतलब अगर आप कुछ करोगे तो आपको उसका कंसिक्वेंसेस गुजारनी पड़ेंगी। तो इसमें भी यही होता है, बॉडी में कुछ होता है तो उसी की वजह से हमारे पास डिजीज़ पैदा होती है, ठीक है। अब देखो दो, अगर हम पैथोजेनेसिस की बात करें ना तो इसमें कुछ स्टेप्स हैं, ठीक है। एक एंडोथेलियल इंजरी, ठीक है, फर्स्ट एंडोथेलियल इंजरी है, ठीक है। एंडोथेलियल इंजरी में क्या होता है, फॉर एग्जांपल हमारे पास एंडोथेलियल वॉल है वो डैमेज हो गई है, ठीक है। ये सिंपल, ये सीधी थी लेकिन ये वॉल डैमेज हो गई। अब वॉल डैमेज दो वजूहात की वजह से हो सकती है। एक वजह जो है हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस होती है। हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस क्या होता है कि फॉर एग्जांपल हमारे पास ब्लड जो है ना पहले सीधा जा रहा है, लेमिनर फ्लो है, लेकिन जब डिफरेंट ब्रांचेज आती हैं ना, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल ये सीधा जा रहा था यहाँ पे, अब डिफरेंट ब्रांचेज जब ब्लड की आती हैं तो उसका फ्लो ख़राब हो जाता है। मतलब पहले वो एक स्पीड में जा रहा था, अब उसको मुड़ना है, कुछ आधा ब्लड इधर चला जाएगा, आधा ब्लड इधर चला जाएगा, तो उसके वो सारा जो लेमिनर फ्लो होता है ना उसमें डिस्टर्बेंस आ जाती है। तो अगर एक बंदा है जिसको फिजियोलॉजिकली मतलब फिजियोलॉजिकली तो हमारे ब्रांचिंग पॉइंट्स की बात मैंने कर ली है ना कि ब्रांचिंग पॉइंट्स की वजह से हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस हो जाती है, मतलब ब्लड के फ्लो में डिस्टर्बेंस आ जाती है, ठीक है। लेकिन एक बंदा है जिसकी टर्बुलेंट फ्लो है, मतलब फ्लो ही उसकी ठीक नहीं है, तो वो भी हमारे पास हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस कॉज कर सकता है। तो दो बातें मैंने बताई हैं हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस में। एक हमारे पास है ब्रांचिंग पॉइंट्स में हमारे पास ब्लड फ्लो जो होता है वो टेढ़ा पड़ा हो जाता है, मतलब नॉर्मल जिस तरह वो पहले आ रहा था एक अपनी प्रॉपर स्पीड में, अपनी प्रॉपर कंसंट्रेशन में, वैसा नहीं रहेगा। और एक टर्बुलेंट फ्लो, टर्बुलेंट फ्लो वो भी हमारे पास हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस कॉज कर सकता है, ठीक है।
अच्छा, अब हम आते हैं हाइपर कोलेस्ट्रीनीमिया, ठीक है। हाइपर कोलेस्ट्रीनीमिया मतलब कि कोलेस्ट्रॉल का लेवल बॉडी में ज़्यादा हो जाए। तो अगर कोलेस्ट्रॉल का लेवल बॉडी में ज़्यादा हो जाएगा ना तो it can also lead to endothelial injury, ठीक है। अब एंडोथीलियल इंजरी इसकी वजह से कैसे होती है? देखो कोलेस्ट्रॉल का लेवल, कौन सी कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा, जो मैंने ऑलरेडी बता भी चुका हूँ कि मतलब कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा हो गया, लाइपोप्रोटीन्स का लेवल ज़्यादा हो गया, एलडीएल का लेवल ज़्यादा हो गया, एचडीएल का लेवल कम हो गया। इसके अलावा कोई जेनेटिकल कॉजेज़ भी हो सकती हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या करती हैं ये चीज़ें हमारे पास आ, वो काज कर देती हैं, एंडोथीलियल इंजरी कॉज कर देती हैं। अब फॉर एग्जांपल एक बंदा है जिसको हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया है ना, तो ये किन वजूहात की वजह से हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया हो जाता है, मतलब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बॉडी में क्यों ज़्यादा हो जाता है? इसलिए ज़्यादा हो जाता है। देखो हमारे पास एक बंदा है जिसको हम कोलेस्ट्रॉल का कह रहे हैं कि कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा होगा तो वो एंडोथीलियल इंजरी कॉज करेगा। देखो रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ जो होती हैं, जैसे वो होता है O two reactive oxygen species हम लोग पढ़ भी चुके हैं ना अपनी थर्ड ईयर की नॉलेज पे, जैसे this is the reactive oxygen species, this is the reactive oxygen species, this is the reaction reactive oxygen species, ठीक है। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना, ये क्या करती हैं कि ये भी आती हाइपर कोलेस्ट्रोनीमिया कॉज करवा देती हैं, ठीक है। बता दूंगा कैसे कॉज करती हैं, ठीक है। क्योंकि एक तो ये कॉज हो गई कि ये बन गया, अल्टीमेटली हमारे पास नाइट्रिक ऑक्साइड का जो लेवल होगा वो कम हो जाएगा, क्योंकि nitric oxide is a vasodilator, ठीक है। लेकिन अगर रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशी के साथ नाइट्रिक ऑक्साइड रिएक्ट कर जाएगा तो अल्टीमेटली क्या होगा, नाइट्रिक ऑक्साइड से जो है एन टू ओ बन जाएगा, ठीक है, एन ओ टू बन जाएगा, एन ओ टू, ठीक है। जब एन ओ टू बन जाएगा, क्योंकि एक ऑक्सीजन ये था, एक ऑक्सीजन इसका मिल गया तो एन टू ओ बन गया, which is not a vasodilator. तो एक ये कॉज होगी, ठीक है। इसके अलावा सेकंड हमारे पास होता है कि फॉर एग्जांपल हमारे ब्लड में एल डी एल होता है, कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक है, एल डी एल होता है, कोलेस्ट्रॉल होता है, वो जाता है इंटिमा में एक्यूमुलेट कर जाता है, ठीक है। इंटिमा में एक्यूमुलेट जब वो कर जाता है उसके बाद हमारे पास रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ आती हैं, ठीक है, वो इस एल डी एल को और कोलेस्ट्रॉल इस कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल को ऑक्सीडाइज कर देती हैं। जब ये ऑक्सीडाइज हो जाती हैं तो अल्टीमेटली ऑक्सीडाइज एल डी एल और oxidise cholesterol crystal will form foam cells, growth factors and different kind of cytokines and chemotoxin, ठीक है। अब क्या होता है कि मैंने बता दिया है, अब ये सारी चीज़ें जब ये ज़्यादा हो जाएंगी तो अल्टीमेटली हमारे पास कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा हो जाएगा, और जब कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा हो जाएगा तो उसकी वजह से अल्टीमेटली एंडोथीलियल इंजरी हो जाएगी, ठीक है।
तो एंडोथीलियल इंजरी में मैंने कौन सी बातें बताई थी? एक हम लोगों ने हीमोडायनामिक डिस्टर्बेंस पढ़ी थी और एक हम लोगों ने हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया पढ़ा था, ठीक है। अब हम आते हैं सेकंड पॉइंट जो हमारे पास पैथोजेनेसिस में है। सेकंड पॉइंट है इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन हो गई, इन्फ्लेमेशन की वजह से क्या होगा, हमारे पास जो वो हैं एडहेशन मॉलिक्यूल्स हैं वो ब्लड वेसल्स पे अपेयर होना शुरू हो जाएंगे, मतलब कि ब्लड वेसल पे एडहेशन मॉलिक्यूल्स कंबाइंड होना शुरू हो जाएंगे। जब ब्लड वेसल पे एडहेशन मॉलिक्यूल्स बाइंड होना शुरू हो जाते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, देखो फॉर एग्जांपल ये ब्लड वेसल है, इसके यहाँ पे एडहेशन मॉलिक्यूल्स बाइंड होना शुरू हो जाएंगे। जब एडहेशन मॉलिक्यूल बाइंड होना शुरू हो जाएंगे तो इसकी वजह से क्या होगा कि जैसे मेनली हमारे पास वी कैम होता है जो रॉबिन्स में लिखा हुआ है एग्जांपल में, ठीक है, वी कैम वन, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या होगा कि हमारे पास डिफरेंट वाइट ब्लड सेल्स जो हैं वो इंटिमा में जाना शुरू हो जाएंगे। अब जब डिफरेंट वाइट ब्लड सेल्स हो गए, मैक्रोफेजेस वगैरह हो गए, मोनोसाइट्स वगैरह हो गए, ये अंदर जाना शुरू हो जाते हैं इंटिमा में, तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे पास ये वाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं वो ऑक्सीडाइज्ड हो जाते हैं, क्योंकि रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशी वहाँ पे प्रेजेंट था। अब जब वाइट ब्लड सेल्स और मैक्रोफेजेस जो हैं वो मैक्रोफेजेस जो हैं वो मोनोसाइट जो होते हैं मैक्रोफेजेस में कन्वर्ट हो जाते हैं, वाइट सेल्स जो होते हैं वो ऑक्सीडाइज वाइट सेल में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो अल्टीमेटली ये हमारे पास जो हो गया फोर्थ पॉइंट हो गया, ठीक है। फिर क्या होता है, इस तमाम मैक्रोफेजेस वगैरह की वजह से डिफरेंट साइटोकाइंस रिलीज़ होते हैं, ठीक है। अब डिफरेंट साइटोकाइंस रिलीज़ होते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, वो टी सेल्स का लेवल जो है वो ज़्यादा कर देते हैं इंटिमा में, ठीक है। जब टी सेल्स का लेवल इंटिमा में ज़्यादा हो जाता है तो T cells different type of growth factors release करते हैं, जैसे प्लेटलेट डिराइव ग्रोथ फैक्टर हो गया, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा हो गया, फिब्रोब्लास्ट ग्रोथ फैक्टर हो गया। अब ये चीज़ें क्या करेंगी, ये हमारे पास स्मूथ मसल की प्रोडक्शन ज़्यादा कर देंगी और एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स की डिपोजिशन भी ज़्यादा करनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। जब स्मूथ मसल की प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगी और एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स की डिपोजिशन शुरू हो जाएगी, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद हमारे पास स्मूथ मसल की रिक्वायरमेंट भी स्टार्ट हो जाएगी। ये तीनों प्रोसेसेस जो है ना, ये वाला process smooth muscle requirement, smooth muscle production, smooth muscle cell production और एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स डिपोजिशन, ये तीनों एक साथ ही हो रहे होते हैं, ठीक है। अब जब ये तीनों प्रोसेसेस एक साथ हो रहे होते हैं ना, तो क्या होता है, एंड में हमारे पास बन जाता है प्लैक, ठीक है। दोबारा बता देता हूँ, क्या हुआ, एंडोथेलियल इंजरी हुई है, फिर उसके बाद इन्फ्लेमेशन हुई है। इन्फ्लेमेशन की वजह से हमारे पास डिफरेंट जो है वो एडिशन मॉलिक्यूल्स अटैच हो गए, जिसकी वजह से हमारे पास मोनोसाइट्स, मैक्रोफेजेस, वाइट सेल्स आना शुरू हो गए। वो वो, वो इंटिमा की लेयर तक गए हैं। इंटिमा में जब वो गए हैं तो उसकी वजह से डिफरेंट साइटोकाइंस रिलीज़ हुए हैं। अल्टीमेटली टी सेल्स बने, टी सेल्स ने जो है वो डिफरेंट ग्रोथ फैक्टर्स रिलीज़ करवाए हैं। अल्टीमेटली हमारे पास स्मूथ मसल सेल्स बने, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स डिपोजिशन स्टार्ट हो गई है and extra cellular matrix recruitment start हो गई, which can which ultimately leads to plaque formation. तो अब जो प्लैक बन जाएगा, और ऑब्वियसली मैं पहले बता भी चुका हूँ, उसमें लिपिड कोर होगा एंड फिब्रस कैप होगी, ठीक है। और इन्हीं प्रोसेसेस में हमारे पास लिपिड डिपोजिशन भी स्टार्ट हो जाती है और वो जो फोम सेल्स होते हैं वो भी बनना शुरू हो जाते हैं। और प्लैक में तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ ना प्लैक में क्या क्या होता है, ठीक है। That's it, thank you.